इंदुस्तान के एक एक गरीब आदवी को मुफत में 15-20 लाग रुपे युभी मिल जाएगा जिल्दिगी में कभी भी स्विर्जर रेंड से हम ब्लैक मनी नहीं ला सकते जाइना ने हमारी सीमा पर आकर के अड़ेंगा लगाया सारी दुनिया ने देखा गूगल मैप पर सारे नागरी देख पा रहे थे हैं कि पागे चाइना की मूमेंट कैसी है चाइना के साथ उनकी इन जो हरकतों के खिलाब आवाज उठानी चाहिए थी करीब एक हजार चीनी सैनिक लद्दाक के चुमूर में भारतिय जमीन पर पांच किलोमेटर अंदर तक खुसाए हैं पाकिस्टान एक के बाद एक जुल्म करता जला जा रहा है और सबासो करोड का देश चुप चाप सारी चीजें छेल रहा है डीजी बीएसेफ का एक बहुत बड़ा बयान है पाकिस्तान 1971 के बाद की सबसे बड़ी फाइरिंग कर रहा है नलिन जी बहुत बड़ा मुध्दा बनाते थे आप जब यूपे की सरकार थी इसको लेके कि क्यों यूपे की सरकार नाकाम है और अब आपकी सरकार है तब भी यही सब हो रहा है तो बताईए आपका सुझाव क्या है लोगसबा चिनौज से पहले तक आधार कार को राश्ट्री खत्रा बताने वाले बीजेबी सरकार ने पर्टी मार दी है ग्रिह मंत्राले राज्यों को भरुसा दिलाया है कि आधार कार की मामले में किन सरकार हर संभव मदद करेगी ग्रिह मंत्राले अब आधार के समर्थन में आ गया है मंत्राले का मानना है कि ये लोगों को कहीं भी कभी और किसी भी तरह से सहूलियत देने वाला है that they had not managed their affairs properly in their home country. In March, Arun Jaitli went to the extent of demanding declassification of the report that listed reasons for India's failure in 1962. The BJP would like the entire report to be made public so that more than 50 years thereafter, the nation must know. But now, Defense Minister Arun Jaitli has done a U-turn. In a written reply to the Rajasabha, Jaitli had ruled out declassifying the Henderson report, citing national interest. Is it really the politics of convenience that we are witnessing? The Prime Minister Narendra Modi met with a former separatist, Sajad Lohan, at his residence 7 RCR. Chairman of the People's Conference, Sajad Lohan, has given an interview in which he says that Ram Madhav came and met with me. What was your meeting with Sajad Lohan about? See, we meet with many people. I have met with several others also in the valley. So, it is a process when elections happen. You do meet people, you look for friends, you try to understand local political reality. Rail का किराया बढ़ा जो नए Rail मंत्री आए हैं, उनका पूरा का पूरा जोर लोगों की जेव काटने पर. अबरी खबर ये कि वित मंत्री ने Rail किराया बढ़ाने को सही ठहराया है. वित मंत्री ने Rail मंत्रा ले के फैसले का बचाव किया और कहा कि ये फैसला सही. किसान को जो लागत लगती है केटी करने में उसका जो इन्पुट कोर्स है बीज होगा, पानी होगा, बिजली होगी, खाद होगा, दबाईया होगी, मजदूरी होगी, जितना भी प्रकार का उसका खर्चा होता है, उस खर्चे का हिसाब लगाया जाएगा, उसके उपर 50 प्रतिशद मुनाफ़ा जोड़ दिया जाएगा, और जो बनेगा, वो सपोर्ट प्राइज होगी अब. मैं पहरा एक कमिटी मनाऊगा, और मैं कहुँगा, इस किस पर कौन-कौन से गुनाई जरा निकालागा, उसमें भाज़पा वालों को भी नहीं छोड़ूँगा. बोधी के मंतरी निहाल चंद पर महिला से दुष्कर्म का आरोप लगा है, आरोप बहुत बड़ा है और पीड़ता ने अब मंतरी जी पर धमकी देने का आरोप भी लगा है. जिपिस सांसर गिरिराज सिंग नए विवाद में घिरते हुए नजर आ रहे हैं. बोधी से दावा किया है कि आरोपियों इसे चोरी के एक करोड़ चौधा लाख रुपे, के अलावा विदेशी करेंसी और गहने भी बिले हैं. अब सवाल ये है कि गिरिराज सिंग के पास इतने पैसे कहां से आए? मोधी सरकार के नयमंत्री प्रोफिसर राम शंकर कठेरिया मुसीवत में फ़स गए हैं. पाँच दिन पहले ही कठेरिया मानावसंसादन विकास राज्यमंत्री बने हैं लेकिन उन पर नौकरी के लिए फर्जी मार्कशीट बनाने का आरोप है. पीम मोधी ने 1984 के सिख दंगा पीड़तों के परिवारों को 5-5 लाख रुपए का मुआवजा देने का फैसला किया है. 1984 दंगे पर मुआवजा देने के मामले में सरकार ने चुनाव आयोग को जवाब दिया है. सरकार ने कहा कि हमने मुआवजे का एलान किया ही नहीं है. सूत्रों के मुताबिक ग्रेमंचाले ने इस मामले पर कोई भी निर्ने लेने से इंकार किया है. पर ठाथ से सूत्रों कोई सिर्वाजे ने इसाथे लिए तरब दोस्तार मुट्ट विक्षित करें। जिए लिए पर चुनावजे ने पर के लिए को टुन पर कोई भी नोई में ब्रू आपको सोावजे करें। रचसर प्र लएड करें। and also affecting the RTI system itself. Well, Prime Minister has proposed the name of Juris P.P. Rao as the fifth member of the selection panel, but Chishma Swaraj opposed his choice. The government on Saturday defended Lokpal's selection panel in the Supreme Court, which the ruling Bharatiya Janta Party had opposed when it was in opposition. The BJP-led NDA government filed an effigivate in the Supreme Court defending the appointment of senior advocate P.P. Rao as the eminent jurist to the Lokpal panel. Earlier, the BJP had opposed Rao's nomination to the panel, calling him Loyalist of Congress P.P. Rao. The BJP-led NDA. The BJP-led NDA. The BJP-led NDA. P.R. Потому Korean कि ये अब जम्मो कश्मीर के लिए भी हितकारी नहीं है और देश की एकता और अखंडता के लिए भी ठीक नहीं है इसलिए इसको हटना चाहिए प्यमो में राजमंत्री जितेंद्र सिंग ने कहा अनुच्छे 370 समाप्त किया जाएगा हलाकि बाद में वो इस बयान का खंडन कर गए सुबे टीवी चालू करो और पहली खबर आती है कि आज दिल्ली में एक बेटी पे बला कर हुआ है दूसरे निंटनी बेचा लो करो खबर आती है सामोहिक मलात कार हुआ पार्ट प्डापट लेग तूरिस्त गचाहिए पार्ट आती है सावोहिक बलात कर हुआ प्रूबोरिय डिल्सानी गल मॉटाशल कि अपने देश के अर्थ वबस्ता के लिए आंदिक अर्थ वबस्ता में काला धन और उसको घंडम करने के लिए एक इवास रुपाय है वड़े नोट को वापस ले लिए और आगे भी ठाक के इमत जब इस देश के तोराजी तोर रोगों को रोज की वीक रुपए भी खर्च पाली की लोग जो भारत पर काम करते हैं वह यहां आते हैं भारत के टूरिश यहां आते हैं एक कठिनाई थी 500 और हजार रुपए की नोट को प्रतिमंदी थी हमने नेपाल सरकार को प्रारशना की थी और हमने मिलकर के एक निरने किया है कि अब भारत से 500 रुपए और हजार रुपए की नोट और 25,000 की मरियादा में यह हम ला सकते हैं मेरा तो मंत्र रहा है मिनिमम गवर्मेंट मैक्सिमम गवर्नांस प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में सत्ता समालते से पहले ही केंद्र में छोटे मंत्री मंडल वनाने का एक वक्त पर दावा किया प्रधार मंत्री की दलील थी ऐसा करने का मकसद minimum government, maximum governance के दावे को धरातल पर उतारने की है वादे के मुताबिक 26 मई को छोटे मंत्री मंडल ने शपत ग्रहन लेकर शुरुवात की लेकिन पांच महीने के बाद ही मोदी सरकार का पहला विस्तार मंत्री मंडल के आंकड़े को पहुचा गया छिया सकता जाहिर है सवाल उठेंगे ये लोगतंत्र है, इसमें सब को लेकर चलना होता है और सब को लेकर चलने में मंत्री मंडल का विस्तार भी करना होता और अच्छे लोग भी चाहिए मंत्री मंडल में minimum government का अर्थ ये नहीं होता है कि एक ही आदमी बैठा रहेगा बाकी कोई नहीं रहेगा वही एक आदमी काम करेगा